यहाँ पे देख सकते हैं HDFC bank का मनी बैक का क्रेडिट कार्ड मुझे यहाँ पे मिल चुका है, जिसकी लिमिट मुझे पूरे चालीस हज़ार रुपये की यहाँ पे मिल चुकी है। अगर आपको भी HDFC bank का क्रेडिट कार्ड अभी तक यहाँ पे नहीं मिला तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो सकती है। तो आज मैं आपको इस एप्लीकेशन का जो HDFC bank का क्रेडिट कार्ड है अप्लाई करने का फुल प्रोसेस यहाँ पे बताऊँगा कि कैसे आप अपने इस कार्ड को यहाँ पे अप्रूवल करवा सकते हैं। उसके लिए आपको वीडियो को एकदम लास्ट तक देखना है। तो आप करते हैं वीडियो को यहाँ पे स्टार्ट। तो हेलो दोस्तों, आज मैं आपको HDFC bank credit card apply करने का फुल प्रोसेस यहाँ पे बताऊंगा। सिर्फ आपको सिंपल से दो स्टेप को फॉलो करना है। जो सबसे पहला स्टेप है वहाँ पे आपको पैन कार्ड डालना है, सेकंड स्टेप का आपको नेम डालना है और इंस्टेंट आपका जो कार्ड है वो यहाँ पे अप्रूवल हो जाएगा। देखो, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अभी यहाँ पे प्रेस कर देना, जिससे कि आने वाली कोई भी वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो आप करते हैं यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट। तो यहाँ पे देख सकते हैं, अगर आपने पेटीएम एप्लीकेशन को डाउनलोड कर रखा है तो पेटीएम एप्लीकेशन से आप HDFC bank का क्रेडिट कार्ड आसानी से यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिल रहे होंगे। फर्स्ट ऑप्शन मिलेगा आपको यहाँ पे पैन कार्ड का, तो सबसे पहले आपको अपने पैन कार्ड को सबमिट करना है। सेकंड ऑप्शन मिलेगा आपको नेम डालना है। उसके बाद आपको दो चेक के ऑप्शन के निशान मिलेंगे, आपको ये चेक वाले ऑप्शन पे आपको टैप कर देना है। तो सबसे पहले आपको अपने पैन कार्ड को फिल कर लेना है, नेम को आपको डाल देना है। उसके बाद दो चेक को यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको कंफर्म वाले ऑप्शन पे आपको टैप कर देना है। तो कंफर्म वाले ऑप्शन पे आपको टैप करने से पहले आपको जितने भी यहाँ पे इन्फॉर्मेशन है उसको अच्छे से यहाँ पे रीड कर लेना है। अगर आपको पहले से आपके पास कोई भी क्रेडिट कार्ड है तो हो सकता है कि ये आपको कार्ड मिलने में काफी यहाँ पे आसानी हो सकती है। अगर आपको अभी तक HDFC bank का क्रेडिट कार्ड यहाँ पे नहीं मिला तो जो, जो ट्रिक मैं आपको आपको बताने वाला हूँ, तो इस ट्रिक को अगर आप यहाँ पे फॉलो करते हो तो हंड्रेड परसेंट आपको HDFC bank का क्रेडिट कार्ड आसानी से यहाँ पे मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको करना है क्या, आपको कंफर्म वाले ऑप्शन पे आपको टैप कर देना है। तो जैसे आप कंफर्म वाले ऑप्शन पे आपको टैप करेंगे तो यहाँ पे अब आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आ जाएगा। तो जैसे यहाँ पे ओटीपी आएगा तो मैं ओटीपी को यहाँ पे सबमिट कर दे रहा हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारी तरफ से यहाँ पे जो ओटीपी था यहाँ पे आ चुका है, तो ओटीपी को मैं यहाँ पे सबमिट कर दे रहा हूँ। तो यहाँ पे हमने ओटीपी को सबमिट कर दिया। उसके बाद आपको करना है कि नीचे की तरफ आना है, यहाँ पे आपको वेरीफाई वाले ऑप्शन पे आपको टैप कर देना है। तो जैसे आप वेरीफाई वाले ऑप्शन पे आपको टैप करेंगे आपको थोड़ा सा यहाँ पे वेट करना है। तो यहाँ पे देखते हैं कि हमारे को नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा। तो क्या हमारे को HDFC bank का क्रेडिट कार्ड यहाँ पे अप्रूवल हो सकता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है कि यहाँ पे आपको जो कार्ड मिल सकता है, सबसे पहले आपको अपने करंट एड्रेस, तो जो भी आपका एड्रेस है उस एड्रेस को आपको फिल करना है। उसके बाद आपको सिलेक्ट करना है, अगर आप एक सैलरी पर्सन है, आप एक self-employed है, तो जो भी आप है तो उसको क्लिक करना है। तो यहाँ पे मैं हूँ self-employed, तो मैं सेल्फ अपलोडर ऑप्शन पे आपको टैप कर दे रहा हूँ। तो जैसे ही मैं सेल्फ अपलोडर ऑप्शन पे आपको टैप करूंगा उसके बाद आपको थोड़ा सा नीचे करना है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है business of the shop name, तो आप यहाँ पे कुछ भी डाल सकते हैं। उसके बाद डेजिग्नेशन डालना है। उसके बाद आपको अपनी मेल आईडी को सबमिट करना है। तो मैं जल्दी से अपना एड्रेस यहाँ पे फिल कर दे रहा हूँ। तो हमने अपने एड्रेस को यहाँ पे फिल कर दिया। उसके बाद आपको नीचे की तरफ सबमिट वाले ऑप्शन पे आपको टैप कर देना है। तो जैसे आप सबमिट वाले ऑप्शन पे आपको टैप करेंगे तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना है। तो यहाँ पे देखते हैं कि हमारे को क्या ऑप्शन यहाँ पे निकल के आएगा। तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना है। हमारी जो प्रोफाइल थी यहाँ पे चेक की जा रही है।
अगर मेरे यहाँ पे प्रोफाइल ओके हुई और मेरा सिबिल यहाँ पे अच्छा हुआ तो मुझे HDFC bank की तरफ से यहाँ पे क्रेडिट कार्ड यहाँ पे मिल जाएगा। तो आपको अभी तक अभी तक HDFC bank की तरफ से क्रेडिट कार्ड यहाँ पे नहीं मिला, तो जैसे मैं इस ट्रिक को यहाँ पे फॉलो करता हूँ तो इस ट्रिक को अगर आप फॉलो करते हो तो हंड्रेड परसेंट आपको आपको HDFC bank की तरफ से क्रेडिट कार्ड यहाँ पे मिल जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं अभी थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा और थोड़ा सा पेशेंस बना के रखना पड़ेगा। तो देखते हैं कि हमारे को क्या ऑप्शन यहाँ पे मिलेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि वेल डन द Mukesh, तो यहाँ पे लिखा रहा है well done the Mukesh for the यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है और नीचे की तरफ हमारे को जो लिमिट है पूरे चालीस हजार रुपये की यहाँ पे मिल चुके हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आप यहाँ पे अच्छे से देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने आपको जो कार्ड था लाइव प्रूफ आपको यहाँ पे अप्लाई किया और मनी बैक का मुझे क्रेडिट कार्ड यहाँ पे मिल चुका था। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है verify your the application HDFC bank website using the net banking login in the debit card to detail. तो मुझे यहाँ पे करना क्या है, नेट बैंकिंग जिसको यहाँ पे वेरीफाई करना है, उसके बाद मुझे यहाँ पे डेबिट कार्ड की डिटेल देनी है। उसके बाद आपको थोड़ा सा यहाँ पे ऊपर करना, तो यहाँ पे लिखा है temporary limit for the first, तो पाँच से सात दिन तक जो मैं टेम्परेरी लिमिट है उसको यूज कर सकता हूँ। उसके बाद आपको बिजनेस डे का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे लिखा है business day after card issue will by, तो पाँच हज़ार तक की लिमिट मैं यहाँ पे ले सकता हूँ। अभी पाँच हज़ार रुपये की लिमिट मैं स्टार्टिंग पे यूज कर सकता हूँ और उसके बाद मैं यहाँ पे पूरे चालीस हज़ार रुपये की लिमिट को यहाँ पे यूज कर सकता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं कि मनी बैक का क्रेडिट कार्ड मुझे यहाँ पे मिल चुका है। तो जैसे मैंने इसको यहाँ पे अप्लाई किया इंस्टेंट मुझे यहाँ पे कार्ड मिल गया। अगर आपका कार्ड बार बार यहाँ पे डिक्लाइन हो जा रहा है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, तो आपकी मैं काफ़ी सारी हेल्प कर सकता हूँ, क्योंकि क्रेडिट कार्ड अप्लाई करने से पहले मैंने आपको बता दिया था कि हंड्रेड परसेंट मेरा कार्ड यहाँ पे अप्रूवल हो जाएगा। तो मैंने कौन कौन सी ट्रिक को फॉलो किया, कैसे मैंने यहाँ पे डॉक्यूमेंट को सबमिट किया कि जिससे मेरे यहाँ पे जो कार्ड था वहाँ पे डिक्लाइन नहीं, नहीं हुआ। उसके बाद आपको करना है कि नीचे की तरफ आ जाना है। तो सिर्फ इस कार्ड को लेने के लिए आपको करना है कि इस वाले ऑप्शन पे आपको टैप करना है। जैसे इस वाले ऑप्शन पे आपको टैप करेंगे तो पहले स्टार्ट में डिजिटल वेरिफिकेशन आपको यहाँ पे करनी पड़ेगी। उसके बाद do not the have net banking से भी आप इसको यहाँ पे कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना। अगर आप इसको कमेंट करोगे तो मैं इस एप्लीकेशन को लाइव प्रूफ ही आगे का प्रोसेस भी आपको यहाँ पे करके दिखा दूंगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना। Thank you दोस्तों।